भारत के पिचानवे बड़े बड़े सरकारी अफसरों ने भारत की कुछ बड़ी प्राइवेट कंपनियों और कॉरपोरेट्स को एक चिट्ठी लिखी और उस चिट्ठी में कहा इन कंपनियों को कि उन न्यूज चैनल्स को विज्ञापन देना बंद कर दें जो न्यूज चैनल्स नफरत फैलाते हैं। हम भी मानते हैं कि नफरत फैलाने वालों का बहिष्कार होना चाहिए और आपको टॉक्सिक कंटेंट नहीं दिखाना दिखाया जाना चाहिए, हम मानते हैं ये बात। लेकिन सवाल यह है कि क्या देश के पिचानवे लोग ये तय कर सकते हैं कि क्या नफरत को रिपोर्ट करना भी नफरत फैलाना माना जाएगा? अब मैं आपको वो चिट्ठी दिखाता हूं। मेरे हाथ में इस समय वो चिट्ठी है जो भारत में बड़े बड़े सरकारी पदों पर रह चुके बड़े बड़े सरकारी अफसरों ने देश के एडवर्टाइजर्स को लिखी है। इन पिचानवे पूर्व सरकारी अधिकारियों ने, जिनमें से ज्यादातर आई ए एस अफसर हैं, I P S हैं या I F S अफसर हैं, इन्होंने अपना एक समूह बनाया हुआ है, जिसे मैं तो समूह नहीं मानता, मैं इसे गैंग कहता हूं। इन्होंने अपना एक गैंग बनाया हुआ है और उस गैंग का नाम रखा है, क्योंकि सब पढ़े लिखे लोग हैं, अंग्रेजी जानते हैं, इनकी सॉफ्ट पावर बहुत है, विदेशी मीडिया इन्हें पसंद करता है, इसलिए ये बहुत फैंसी नाम रखते हैं जो आपको इंटेलेक्चुअली बड़े अट्रैक्टिव लगेंगे। इन्होंने अपने इस गैंग का नाम रखा है कॉन्स्टिट्यूशनल कंडक्ट ग्रुप, सी सी जी। देखिए, यहां पर भी कॉन्स्टिट्यूशन का इस्तेमाल बड़ी चालाकी से इन्होंने कर लिया। इस ग्रुप का दावा है कि यह किसी राजनीतिक पार्टी का समर्थन नहीं करता और इस ग्रुप के सदस्य निष्पक्षता और भारत के संविधान के साथ हैं, ऐसा यह दावा करते हैं। इस चिट्ठी में सबसे पहले देश की कंपनियों, व्यापारिक घरानों और कॉरपोरेट्स को टारगेट किया गया है और कहा गया है कि ये वो लोग हैं जो भारत को समृद्ध बनाते हैं, लेकिन ये कंपनियां समाज में फैल रही नफरत और भेदभाव को रोकने के लिए कुछ नहीं कर रही। कॉरपोरेट्स पर यह आरोप लगाया गया है कि इन कंपनियों की कम, ये कंपनियां उन मीडिया हाउसेस को बेझिझक विज्ञापन दे रही हैं जो नफरत फैलाते हैं, जो धर्म और जाति के नाम पर देश को बांट रहे हैं, जो झूठे नैरेटिव पेश करते हैं और सीधे साधे और कानून का पालन करने वाले लोगों को अपराधी बना देते हैं। इस चिट्ठी में लिखा है, ये शायद इन एडवर्टाइजर्स ने कभी इस बारे में सोचा भी नहीं होगा या फिर अनजाने में इन न्यूज चैनल्स को विज्ञापन देने की गलती करते रहे होंगे, लेकिन अब इन लोगों को ऐसे न्यूज चैनल्स को विज्ञापन देना बंद कर देना चाहिए। इस चिट्ठी में कई मौकों पर संविधान की दुहाइयां दी गई हैं और कहा गया है, जिन चैनल्स ने कोरोना वायरस को सांप्रदायिक मुद्दे में बदल दिया, जिन चैनल्स ने यू पी एस सी की परीक्षाओं में मुसलमानों की घुसपैठ की झूठी खबरें चलाई और लव जिहाद जैसे मुद्दे उठाए, उन चैनल्स को विज्ञापन देना बंद कर देना चाहिए।
चिट्ठी लिखने वाले पूर्व अधिकारियों ने कहा है, एडवर्टाइजर्स इसके बावजूद सिर्फ टी आर पी को देखकर न्यूज चैनल्स को विज्ञापन देते रहे और अब कंपनियों को चाहिए कि वो ऐसे न्यूज चैनल्स को विज्ञापन देना बंद कर दें। और इस चिट्ठी के आखिर इन पूर्व बड़े बड़े अधिकारियों के नाम हैं जिन्होंने इस चिट्ठी को समर्थन दिया और इनकी कुल संख्या है पिचानवे। थोड़ा सा आपको मैं पढ़कर बता देता हूं क्या लिख रहे हैं। It's a matter of concern for all of us that several media channels have gone against this fundamental right on a regular basis and yet receive advertisements from many companies. Channels which communalize the spread of COVID nineteen. फिर आगे लिखा है, they spread sensitive and dub sensitive advertisements about communal harmony as love jihad are unfortunately patronizing by many, patronized by many corporates. ऐसा इसमें लिखा हुआ है। लव जिहाद का भी नाम इन्होंने लिखा है। लेकिन हमें ये हैरानी है कि देश में इतने बड़े बड़े मुद्दे हुए तब ये सारे लोग चुप थे, और ये कब कब चुप थे वो हमने एक लिस्ट बनाई है आज। अब आप इस चिट्ठी के पीछे छिपी असली मंशा को तीन पॉइंट्स में समझिए, फिर विस्तार से बात करेंगे। और वो तीन पॉइंट्स क्या हैं देखिए। पहली बात ये कि कुछ मुट्ठी भर लोग मिलकर न्यूज चैनल्स की फाइनेंशियल सप्लाई, आर्थिक सप्लाई पाइपलाइन को काटना चाहते हैं ताकि न्यूज चैनल्स इन लोगों की विचारधारा के सामने सरेंडर कर दें और सच बोलना बंद कर दें। सच बोलने में अब हमारे जैसे न्यूज चैनल को डर लगना चाहिए। ये लोग ऐसे हालात पैदा करना चाहते हैं कि सच बोलने वाले न्यूज चैनल्स अपने कर्मचारियों को तनख्वाहें तक ना दे पाएं, पत्रकार अदालतों के चक्कर लगाते रहें और उन्हें नौकरियां मिलने में परेशानी हो। ये सीधे सीधे एक प्रकार की धमकी है। दूसरी बात ये, चिट्ठी लिखने वाले इन अधिकारियों ने जिन खबरों को नफरत फैलाने वाली खबर बताया, उन सब के केंद्र में सिर्फ एक धर्म विशेष के लोगों के बारे में दिखाई गई खबरें हैं, चाहे वो कोविड नाइनटीन को सांप्रदायिक बनाने की बात हो, चाहे वो लव जिहाद की बात हो। इन लोगों ने आज और आज से पहले जितनी चिट्ठियां लिखी हैं उनमें से किसी में भी पालघर में साधुओं की हत्या का विरोध नहीं किया, पुलवामा आतंकवादी हमले की निंदा नहीं की, राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध करने वालों पर एक सवाल नहीं उठाया, दिल्ली दंगों का विरोध एक बार नहीं किया, मुंबई हमलों पर एक बार बात नहीं की, शाहीन बाग के विरोध प्रदर्शनों की आजादी का दुरुपयोग उसे नहीं बताया। लेकिन इस्लाम में फैले कट्टरपंथ का विरोध करना इन्हें मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाना लगता है। हम आज भी ये कहना चाहते हैं, हम कट्टरपंथ के विरोधी हैं, इस्लाम के विरोधी नहीं हैं। इस्लाम में जो लोग कट्टरपंथी हैं उनका विरोध हम कर रहे हैं। और ये सारे लोग गलतफहमी ये पैदा कर रहे हैं कि हम जैसे ही किसी कट्टरपंथी के खिलाफ बात करते हैं, ये कहते हैं कि हम पूरे के पूरे धर्म के खिलाफ बात कर रहे हैं, जबकि हम धर्म के खिलाफ बात नहीं कर रहे। हम जो अमन और शांति में विश्वास करने वाले लोग हैं, चाहे वो किसी भी धर्म के हों, हम उनके साथ हैं, उनका स्वागत करते हैं। लेकिन ये बात गलत है कि आपने एक कार्टून के पीछे किसी की हत्या कर दी, इसका हम विरोध करते हैं और हमेशा करेंगे। तीसरी बात यह है कि अगर ये सारे सरकारी अधिकारी आज भी अपने अपने उन बड़े बड़े पदों पर बैठे होते तो क्या ये लोग तब भी ऐसे ही एक तरफा फैसले लेते? अगर लव जिहाद के नाम पर निकिता तोमर के मर्डर का केस ऐसे किसी अधिकारी के पास आया होता तो क्या वो अपने एजेंडे को एक तरफ रखकर अपना फर्ज निभाता? राहुल राजपूत की हत्या के मामले में अगर इनमें से कोई अधिकारी होता तो वो क्या फैसला लेता? शाहीन बाग का मामला अगर इनमें से किसी अधिकारी के संज्ञान में लाया जाता तो ये लोग क्या करते? आज बड़ा सवाल यह है, ये सारे लोग ऐसे हैं जो बड़े बड़े पदों पर रहे हैं, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर जैसे पदों पर भी रहे हैं। अब आप सोचिए, इनके संज्ञान में जब इस तरह की बातें आती होंगी, आई जरूर होंगी, तब इन्होंने अपने बड़े बड़े पदों पर बैठकर कैसे फैसले लिए होंगे? जाहिर है एक तरफा फैसले लिए होंगे। जब शाहीन बाग में संविधान की प्रतियां हाथ में लेकर संविधान की धज्जियां उड़ाई जाती हैं तो इन्हें संविधान की याद नहीं आती, लेकिन जब नफरत को रिपोर्ट किया जाता है और इस रिपोर्ट के केंद्र में किसी धर्म विशेष के लोग आ जाते हैं तो इन्हें संविधान की याद आती है। जब देश भर के मुसलमान संविधान में दी गई आजादी के नाम पर देश भर की सड़कों को जैम कर देते हैं, सरकार के फैसले के साथ नहीं होते, तब ये लोग चिट्ठी लिखकर इसे कभी गलत नहीं बताते। कॉन्स्टिट्यूशनल कंडक्ट ग्रुप पूर्व सरकारी अधिकारियों का ग्रुप है। यह ग्रुप दो हज़ार अठारह से अब तक अलग अलग मुद्दों पर तीस से ज्यादा ओपन लेटर्स लिख चुका है। हमने सारी तीस चिट्ठियां पढ़ी आज इनकी। इन खुली चिट्ठियों में कभी कोरोना वायरस के मुद्दे को मीडिया द्वारा सांप्रदायिक बनाए जाने का आरोप लगाते हैं, कभी नए नागरिकता कानून और एन आर सी का विरोध करते हैं, कभी हैदराबाद में हुए बलात्कारियों के एनकाउंटर पर सवाल उठाते हैं, तो कभी बाबरी मस्जिद विवाद पर आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर दुख जताते हैं और कभी रफाल विमानों की डील और डीमोनेटाइजेशन पर सवाल उठाते हैं। बस इतना किया है इन्होंने। आज हमें समूह द्वारा लिखी गई एक भी चिट्ठी ऐसी नहीं मिली जिसमें संविधान की धज्जियां उड़ाने वालों का इन्होंने एक बार भी विरोध किया हो। पुलवामा में हमारे सैनिकों की जो खून बहाया गया उसकी निंदा की हो। कहने को तो ये ग्रुप दावा करता है कि इनका किसी पार्टी से कोई संबंध नहीं, लेकिन इनकी चिट्ठियों की स्क्रिप्ट पढ़कर आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि इन चिट्ठियों के राजनीतिक स्क्रिप्ट राइटर कौन है।
तो आज इन लोगों की पोल खोलना आप सबके सामने जरूरी है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बस इतना बताना चाहूंगा कि जो न्यूज़ चैनल अब सच बोल रहे हैं, जो हिम्मत दिखा रहे हैं, उनके खिलाफ एफ I R होती है। जी के खिलाफ भी कितनी एफ I R हुई आप सब जानते हैं। फिर अदालतों में मुकदमे दर्ज कर दिए जाते हैं। अलग अलग जगहों पर अलग अलग कार्यकर्ताओं के जरिए, वकीलों के जरिए, आर टी आई एक्टिविस्ट के जरिए शिकायतें डाल दी जाती हैं ताकि अदालतों के चक्कर लगाते रहें। और अब आखिरी जो इन्होंने चाल चली है वो ये कि बड़ी बड़ी कंपनियों को ये कहा जाए कि अब इन न्यूज़ चैनल्स के विज्ञापन बंद कर दें ताकि ये चैनल अपने आप ही बंद हो जाएं। इस व्यवस्था को तोड़ना होगा। इस तरह की चिट्ठियां लिखने वालों को लगता है कि भारत में शादी के बहाने जबरदस्ती धर्म परिवर्तन कराए जाने की खबरें सिर्फ और सिर्फ मीडिया के एक हिस्से की कल्पना है। लेकिन आज हम आपको शादी की आड़ में जबरदस्ती धर्म परिवर्तन कराए जाने की कुछ सच्ची कहानियां दिखाएंगे और यह भी बताएंगे कि जम्मू में जिस लैंड जिहाद की खबर, जमीन जिहाद की खबर दिखाने पर हमारे खिलाफ केरल में एफ I R हुई थी, वो खबर कैसे आज पूरी तरह सच साबित हुई और कैसे अब सरकार उन लोगों की जमीनें लौटाने वाली है जिनकी जमीनों पर रोशनी एक्ट की आड़ में कब्जा कर लिया गया था। लव जिहाद यानी शादी के बहाने धर्म परिवर्तन की कुछ असली कहानियों के बारे में जानिए। पहला मामला हरियाणा के नूंह जिले का है जो मेवात में आता है, जहां आरोपों के मुताबिक उन्नीस साल की एक हिंदू लड़की को तीन लड़कों ने पहले अगवा किया, फिर लड़की का धर्म परिवर्तन करके उसके साथ शादी की गई। यह घटना इसी साल ग्यारह सितंबर की है और आरोपों के मुताबिक जिन लोगों ने इस हिंदू लड़की का अपहरण किया था उनके नाम है रियाज, अनीश और तलहा खान। लड़की के पिता के आरोपों के मुताबिक ये तीनों लोग इस उन्नीस साल की लड़की को जबरदस्ती अपने साथ पानीपत ले गए और वहां इस लड़की का रियाज से निकाह कराकर उसका जबरन धर्म परिवर्तन कर दिया गया। आप इस शादी का एक वीडियो देखिए और फिर हम आपको आगे की खबर बताएंगे।
फिर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
एक बार तर्जुमा और पढ़ा दे।
एक तर्जुमा और बता दीजिए,
हाँ।
नहीं है कोई माबूद, नहीं है कोई माबूद सिवा अल्लाह के।
जोर से बोलो थोड़ी।
मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। इस बात पर यकीन करना दिल से, इसको दिल से मानना, इसको ईमान, जब इसको हम दिल से मान लेंगे तो अच्छी तरीके से इसमें हमारा ईमान ठहर जाएगा जी।
दिल से मानना।
ईमान दिल दिल पूरी गवाही।
इस लड़की का धर्म परिवर्तन कैसे हुआ ये आप देख सकते हैं। इस मामले में इस लड़की का परिवार एफ I R दर्ज करा चुका है और यह मामला पंचायत के पास भी जा चुका है, लेकिन लड़की के पिता का कहना है कि उनकी कहीं भी कोई सुनवाई नहीं हुई। लड़की के पिता जिस इलाके से आते हैं वहां एक धर्म विशेष के लोगों की आबादी बहुत ज्यादा है और इन्हीं लोगों के दबाव में लड़की के परिवार की अपील पर कार्रवाई नहीं हो रही, ऐसा वो आरोप लगाते हैं।
पुलिस में गए जी, पुलिस में हमारा कोई कानून कार्रवाई कैसी भी ना हो जी। वो कह दे में जी हम लड़की दिवाएंगे, लड़की दिवाएंगे, लड़की दिवाएंगे। उसके बाद में हमने ढीठा देते रहे जी हमारे साथ में, भाई आज कल परसों, आज कल परसों लड़की मिलेगी। हम अपने घर बैठ गए जी चुप, हमको कोई कैसा न्याय ना मिलो बाबू जी। उसके बाद में हम तो कहते रहे लड़की आज मिल जाएगी, कल मिल जाएगी, ना ही कोई कानून कार्रवाई करी। गरीब क्या करेगा जी, हमारा कोई कुछ है ना जी, हम क्या करेंगे, लड़की चलेगी।
खूब हमने कार्रवाई करी जी, हमारी कोई सुनाई ना दी ना था।
क्या किया बच्चे के साथ?
उन्होंने निकाह पढ़वाया जन और कहा करवाया जी, हमें तो ना पता, हम यहीं हैं, हम खूब कार्रवाई करें, पुलिस उठे ना, उन्होंने पैसा भर दिए हम पे, इतने पैसा ना जी, गरीब आदमी है, कुछ ना कह रहे वो हमको तो नो कहते हम ना दें एक दिन अभी, और हमें मारने की धमकी दे। मैं खूब गांव ने जोर लगा ली, नो पंचायत में आ जाओ, आके आके लड़की है हवाले कर दे उसके लाके, गरीब आदमी बेचारो ना हमारी लड़की दी ना उन्होंने ला के जी।
तो बहला फुसला के ले गए।
हाँ, बेला पुछवार के ले गए खूब, और हमारे कोई बयान ना दे रही, उन्होंने ऐसे कर रखी है बिल्कुल कब्जे में।
ये दूसरा मामला भी मेवात के पास राजस्थान के अलवर जिले का है और यहां भी एक पिता ने यह आरोप लगाया है कि उसकी बेटी की का शादी के बहाने जबरदस्ती धर्म परिवर्तन किया गया। लड़की के पिता एक प्राइवेट स्कूल में अध्यापक हैं और उनके मुताबिक पिछले महीने पंद्रह अक्टूबर को इनकी बेटी इनके घर से ज्वेलरी और कैश लेकर अचानक गायब हो गई। इसके अगले दिन यानी सोलह अक्टूबर को लड़की के पिता को इस बात की जानकारी मिली कि लड़की ने मेवात के नूह में तारीफ खान नामक एक युवक से शादी कर ली है और उसे अपना और उसने अपना धर्म भी बदल लिया है। पिता ने अपनी बेटी को वापस लाने की कोशिश की, लेकिन इनकी बेटी ने पुलिस से प्रोटेक्शन ले लिया। जब प्रोटेक्शन की मियाद खत्म हो गई और मामला अदालत में पहुंचा तो लड़की ने पिता को पहचानने तक से इनकार कर दिया। लड़की के पिता का आरोप है कि लड़की से शादी करने वाले तारीफ खान ने अपना नाम राहुल बताया था, लेकिन बाद में पता चला कि उसका नाम तारीफ खान है। लड़की के पिता का यह भी कहना है कि अगर तारीफ खान उनकी बेटी से सच में प्यार करता था तो उसने लड़की का धर्म परिवर्तन क्यों कराया और अपना नाम भी गलत क्यों बताया।
कम से कम प्रशासन, सरकार और समाज मेरा सहयोग करे। मैं ये नहीं कहता कि मुसलमान बुरे होते हैं, लेकिन अच्छे लोग क्यों सो गए इस धर्म में? अच्छे लोग क्यों सो गए? मेरी बच्ची के साथ में क्यों षड्यंत्र रचा गया? जो हिंदू नाम लेकर के हाथ में धागा बांध करके वो लोग मिलते थे, मेरी बच्ची को बरगलाया और फिर धीरे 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 उसका माइंड मेकअप करके नहीं और मुस्लिम पद्धति से विवाह किया। नहीं तो हिंदू, मेरी बच्ची को हिंदू रहने देते, क्या दिक्कत थी मुझे, वो मुसलमान बन के रहता। मर्जी की मालिक है, कानून के आगे मैं भी नतमस्तक हूं, मैं भी कानून की इज्जत करता हूं।
अब हमारा सवाल यह है कि धर्मनिरपेक्षता की आड़ में क्या इस पिता की बात नहीं सुनी जाएगी? इससे पहले एक और पिता की बात हमने आपको बताई, क्या इन परिवारों की बात नहीं सुनी जाएगी? क्या ये लोग इस देश के नागरिक नहीं हैं? क्या इनके भी वही अधिकार नहीं हैं जो बाकी के लोगों के अधिकार हैं? और जो लोग हमारे जैसे न्यूज़ चैनल्स इनके अधिकारों की बात करेंगे तो क्या हमसे ये कहा जाएगा कि हम नफरत फैला रहे हैं? क्या हमसे ये कहा जाएगा कि हम समाज को बांट रहे हैं? हम समाज को बांट रहे हैं या हम समाज के एक वर्ग को इंसाफ दिला रहे हैं? ये फैसला आपको आज करना होगा, क्योंकि अगर ये फैसला हमारे देश के समाज ने यानी आप लोगों ने अभी नहीं किया तो आपको भी वही सब देखने को मिलेगा जो अब फ्रांस में देखने को मिल रहा है। अच्छी बात यह है कि फ्रांस अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर यह सब होते हुए देख नहीं रहा। फ्रांस ने तुरंत इस पर कार्रवाई की है। फ्रांस अपने कानूनों में बदलाव कर रहा है और फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों, जो सिर्फ बयालीस साल के हैं, उन्होंने पूरी दुनिया को यह बताया है कि इस कट्टरपंथ को खत्म करने का क्या फॉर्मूला हो सकता है, और इसीलिए दुनिया भर के कट्टरपंथियों को यह बात अच्छी नहीं लग रही। अब हम आपको धर्म परिवर्तन करके शादी करने पर इलाहाबाद हाईकोर्ट के दो महत्वपूर्ण फैसलों के बारे में बताएंगे जो हाल ही में आए हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है। इसे बहुत सारे लोग लव जिहाद के नाम से भी जानते हैं। हम लव जिहाद नहीं कह रहे, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि शादी करने के नाम पर धर्म परिवर्तन की जरूरत क्यों पड़नी चाहिए? इन सारी लड़कियों का धर्म परिवर्तन क्यों किया गया, जबकि संविधान इस बात की इजाजत देता है कि दो धर्म के लोग आपस में शादी कर सकते हैं बिना धर्म परिवर्तन किए। तो इन मामलों में, और माम, जो हमने आज दो बड़े मामले दिखाए, दोनों मेवात के हैं, यहां पर धर्म परिवर्तन क्यों किया गया? इलाहाबाद हाईकोर्ट का पहला फैसला इसी साल सितंबर का है, जो वो मेरे हाथ में लेकर आया हूं आज। इस फैसले में हाईकोर्ट ने शादी के लिए धर्म परिवर्तन करने वाली एक लड़की को पुलिस सुरक्षा देने से इनकार कर दिया। यह लड़की जन्म से मुस्लिम थी, लेकिन एक हिंदू लड़के से शादी करने से एक महीना पहले इसने अपना नाम और धर्म बदल लिया। इस लड़की का नाम पहले नूर जहां था, लेकिन शादी के लिए इसने अपना नाम बदलकर अंजलि कर लिया। फैसले में हाईकोर्ट के जज महेश चंद्र त्रिपाठी लिखते हैं कि इससे स्पष्ट होता है कि लड़की द्वारा सिर्फ शादी के लिए अपना धर्म परिवर्तन किया गया है। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में दो हज़ार चार के मामले का एक जिक्र किया, जिसमें कोर्ट ने माना कि शादी के लिए धर्म परिवर्तन करना स्वीकार नहीं किया जा सकता।
दूसरा फैसला पिछले महीने आठ अक्टूबर का है। इसमें लड़की हिंदू है और उसने एक मुसलमान लड़के से शादी की। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि शादी करने के लिए धर्म बदलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। इस फैसले में भी कोर्ट ने यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर टिप्पणी की है और कोर्ट ने क्या कहा है मैं दो लाइन आपको पढ़कर बता सकता हूं, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, हाई कोर्ट कह रहा है। अगर हाई कोर्ट की इस बात पर भी लोगों को यकीन नहीं है तो फिर बात अलग है। हाई कोर्ट कहता है, if two citizens of India professing different religions wish to marry, it is open to them to do so under the Special Marriage Act nineteen fifty-four, which is one of the earliest endeavors towards a uniform civil code. This court does not wish to say anything more. अदालत कह रहा है, कहती है अदालत, जज साहब कहते हैं कि अगर कोई दो लोग जो अलग अलग धर्मों को मानने वाले हैं और वो शादी करना चाहते हैं तो उन्हें धर्म परिवर्तन की कोई ज़रूरत नहीं है, क्यों क्योंकि भारत के संविधान में स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन इस बात की इजाज़त देता है कि कोई भी दो धर्म के लोग आपस में बिना धर्म परिवर्तन किए शादी कर सकते हैं और वो विवाह संवैधानिक होगा, सही माना जाएगा। और वो आगे लिखते हैं कि this act is one of the earliest endeavours towards a uniform civil code. हम भी जो बार बार बात करते हैं वो यही तो है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड इस देश में होना चाहिए। इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले से साफ है, किसी से प्यार करने का मतलब ये नहीं कि शादी के बाद उसे अपना धर्म धर्म भी बदलना पड़े। लेकिन फिर भी हमारे देश में एक गैंग ये मानने से इनकार कर देता है और भारत में इनकार कर देता है कि भारत में लव जिहाद जैसी कोई चीज है। लेकिन अब भारत के तीन राज्य लव जिहाद के खिलाफ ही कानून लाने लाने पर विचार कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दो दिन पहले इस बात का जिक्र किया कि वो अपने राज्य में लव जिहाद के खिलाफ कानून लाएंगे और अब हरियाणा और हिमाचल प्रदेश जैसे राज्यों के मुख्यमंत्री भी उन्होंने साफ किया है कि अपने राज्यों में लव जिहाद के खिलाफ कानून लाने पर ये लोग विचार कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी बात है कि राज्य सरकारें भी अब इसके बारे में विचार कर रही हैं।
हाई कोर्ट ने एक आदेश दिया है कि धर्म परिवर्तन के लिए जाति शादी ब्याह के लिए धर्म परिवर्तन आवश्यक नहीं, नहीं किया जाना चाहिए, इसको मान्यता नहीं मिलनी चाहिए। और इसलिए सरकार भी निर्णय ले रही है कि हम लव जिहाद को सख्ती से रोकने का कार्य करेंगे।
एक प्रभावी कानून बनाएंगे। छद्मवेश में चोरी छुपे, नाम छुपा करके, स्वरूप छुपा करके जो लोग बहन बेटियों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करते हैं, उनको पहले से मेरी चेतावनी, अगर वे सुधरे नहीं तो राम नाम सत्य है कि यात्रा अब निकलने वाली है।
कानूनविदों से भी बात की है, हम अपने संगठन के अंदर भी बात कर रहे हैं, हम अपने सहयोगी संगठनों से भी बातचीत करेंगे और अध्ययन करने के लिए जो अन्य प्रांतों में, जैसे उत्तर प्रदेश में भी अब योगी जी ने, वहाँ के मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि वो भी इस बारे में कानून लाने पर विचार कर रहे हैं, हम उनके साथ भी विचार विमर्श करेंगे। लेकिन हमने ये चाहते हैं कि इसकी आड़ में अगर धर्म परिवर्तन का प्रदेश में कोई षड्यंत्र चल रहा है तो उसके उसको रोकने के लिए सख्त से सख्त कानून लाया जा सके।
जिन लोगों को यह लगता है कि भारत में बहुसंख्यकों के बीच असहनशीलता फैल गई है, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि असहनशीलता फैल रही है, संविधान खतरे में आ गया है और कुछ भी कहने की आज़ादी अब हमारे देश में बची नहीं, और कोई दो लोग दो लोग अलग अलग धर्मों के आपस में शादी कर लेते हैं तो उसे लव जिहाद का नाम दे दिया जाता है। ये बात बिल्कुल गलत है। ऐसे लोगों को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की तरफ देखना चाहिए, जहां शाहरुख खान, आमिर खान और सैफ अली खान जैसे बड़े फिल्म स्टार्स ने हिंदू महिलाओं से शादी की है। शाहरुख खान ने हिंदू लड़की से शादी की, आमिर खान ने भी, उनकी पत्नी भी हिंदू है, लेकिन इन स्टार्स पर कभी भी किसी ने लव जिहाद का आरोप नहीं लगाया। और अगर ऐसा होता तो आप सोचिए इन स्टार्स की फिल्में इस देश में कैसे चलती। एक जमाना था जब मुस्लिम अभिनेता फिल्मों में आते थे तो अपना नाम बदल लिया करते थे और हिंदू नाम रख लेते थे। उदाहरण के लिए मोहम्मद यूसुफ खान दिलीप कुमार बन गए, मुमताज जहान दहलवी मधुबाला बन गई, महजबीन बानो मीना कुमारी बन गई और हामिद अली खान अजीत बन गए। लेकिन किसी ने भी तब यह नहीं कहा कि ये लोग अपनी सफलता के लिए धर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं, और लोगों ने इन्हें पसंद किया, लोगों ने इन्हें इतना बड़ा स्टार बनाया, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, किसी भी धर्म के लोग हों। अब आप सोचिए अगर इस देश का बहुसंख्यक समाज सहनशील ना होता तो क्या बॉलीवुड के इन बड़े बड़े कलाकारों को इतनी लोकप्रियता मिलती? इत्तेफाक से आज शाहरुख खान का जन्मदिन है। कोरोना वायरस से पहले जब भी वो अपने जन्मदिन के मौके पर अपने घर से बाहर आते थे तो उनके घर के सामने उनके हजारों फैंस की लाइनें लगी रखती थी। इन सभी धर्मों के फैंस शामिल होते थे और आज भी शाहरुख खान को किंग खान कहकर बुलाया जाता है। आज दिन भर किंग खान ट्रेंड कर रहा था क्योंकि आज उनका जन्मदिन है। अब आप सोचिए कि भारत का ये जो पूरा समाज है, अगर ये असहनशील होता तो क्या ये कभी शाहरुख खान को किंग खान बनने देता? लेकिन ये भारत देश शाहरुख खान को किंग खान कहता है, उसे किंग बनाया। इसी तरीके से आमिर खान की फिल्मों की सफलता अगर आप देखिए तो क्या उनकी फिल्मों को आप ये कहेंगे कि एक ही धर्म के लोग उनकी फिल्मों को देखते हैं? तमाम धर्मों के लोग उनकी फिल्म को देखते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म से आते हों, किसी भी जाति से आते हों। ये सब कलाकारों की तस्वीरें इस समय आपके सामने है। क्या इन पर कभी किसी ने आरोप लगाया है कि इन्होंने लव जिहाद किया है? क्या कभी इनकी फिल्मों का कोई बहिष्कार हुआ है? ये सब आपके सामने आज है और ये बहुत बड़ी बात है। और ये बात आपको ये बताती है कि भारत एक सहनशील देश है। ये बात आपको ये बताती है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। लोगों को पूरी आजादी है, वो किसी के साथ विवाह कर सकते हैं, शादी कर सकते हैं और इससे उनके करियर पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उनकी फिल्मों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लोग तब भी उन्हें उतना ही प्यार देंगे। आपको याद होगा कुछ महीने पहले हमने आपको जम्मू से जमीन जिहाद की खबर दिखाई थी और आपको बताया था कैसे रोशनी एक्ट नाम के कानून की आड़ में जम्मू कश्मीर में करोड़ों की जमीन को कौड़ियों के भाव बेच दिया गया। यह ना सिर्फ अपने आप में जम्मू कश्मीर के इतिहास का बहुत बड़ा घोटाला था, बल्कि इसके जरिए जम्मू की बहुसंख्यक हिंदू आबादी को मुस्लिम आबादी से बदलने की कोशिश की जा रही थी, वहां की डेमोग्राफी बदलने की कोशिश हुई। पिछले महीने ही जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट ने इस मामले की जांच सी बी आई को सौंप दी और अब जम्मू कश्मीर के प्रशासन ने रोशनी एक्ट के तहत बांटी गई तमाम जमीनों को वापस लेने का फैसला किया है। हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है और जिन लोगों ने जमीनों पर कब्जे किए थे उनके नाम भी सार्वजनिक किए जाएंगे। इस साल मार्च में हमने आपको यह खबर दिखाई थी, हमने पच्चीस हजार करोड़ रुपए के इस घोटाले का पर्दाफाश किया था। लेकिन इसके बाद जम्मू की खबर दिखाए जाने पर हमारे खिलाफ केरल में गैर जमानती धाराओं में एफ I R दर्ज की गई। तमाम जगहों पर हमारी शिकायत की गई कि हम समाज को बांट रहे हैं, हम नफरत फैला रहे हैं। तब हमने इस खबर पर क्या कहा था, इसकी एक छोटी सी झलक आज आपको देखनी चाहिए और आपको यह भी देखना चाहिए कि मीडिया की कितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है, मीडिया को किन मुद्दों को उठाना चाहिए और जब हमने इस मुद्दे को उठाया तो उसका क्या असर हुआ वो भी आपको आज पता चलेगा। सरकारी जमीन पर मालिकाना हक देने वाले रोशनी एक्ट के तहत जम्मू में पच्चीस हजार लोग बसा दिए गए, जबकि कश्मीर में पांच हजार लोग बसाए गए। सबसे ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि हिंदू बाहुल जम्मू में जिन पच्चीस हजार लोगों को सरकारी जमीन का कब्जा दिया गया, उनमें से करीब नब्बे प्रतिशत लोग मुसलमान थे, मुस्लिम थे। हम यहां पर किसी धर्म विशेष के खिलाफ नहीं हैं, बिल्कुल भी नहीं है, और हम भी उतने ही धर्मनिरपेक्ष हैं जितना ये देश धर्मनिरपेक्ष है, जितना आप सब धर्मनिरपेक्ष हैं। और धर्मनिरपेक्षता का मतलब यह है कि किसी खास धर्म को अहमियत ना देना, सबको बराबरी के दृष्टि से देखना। यहां हमारा मुद्दा यह है, हम ये नहीं कह रहे कि धर्म विशेष के लोगों को फायदा दिया गया, उससे भी बड़ा मुद्दा यह है कि हर धर्म को बराबरी का दर्जा नहीं दिया जा रहा। जमीन जिहाद पर हमने आपको जो खबर दिखाई थी वो जम्मू से दिखाई थी।
लेकिन इस मामले पर एफ आई आर दर्ज हुई केरल में। सोचिए कितना बड़ा विरोधाभास है। आपको भी खुद समझ में आ गया होगा कि खबर जम्मू से आई और एफ आई आर केरल में हुई। केरल में मेरे खिलाफ जो एफ आई आर दर्ज की गई उसमें आरोप है कि zee News ने ग्यारह मार्च को जो कार्यक्रम दिखाया उससे देश के मुसलमानों की धार्मिक भावनाएं आहत हुई और ये एफ I R I P C की धारा दो सौ पचानवे ए के तहत दर्ज की गई है, जो नॉन बेलेबल है। लेकिन सवाल यह है कि जब भारत के संविधान का अनुच्छेद उन्नीस सबको अभिव्यक्ति की आजादी देता है, सबको अपनी बात कहने का हक देता है, तो फिर जिहाद का जिक्र किसी की धार्मिक भावनाओं को आहत कैसे कर सकता है? I P C की इस धारा को उन पत्रकारों के खिलाफ नया राजनीतिक हथियार बनाया जा रहा है जो सच दिखाने की हिम्मत करते हैं। इस देश में ऐसे गिने चुने पत्रकार ही अब बचे हैं, लेकिन कई राज्यों की सरकारों को यह सच पसंद नहीं है। तो अब रोशनी एक्ट के तहत जितनी जमीन बांटी गई थी वो सब वापस ले ली जाएगी और आज ये zee News के लिए एक बहुत बड़ी सफलता है और हम ये मानते हैं कि हमने अपना कर्तव्य निभाया, हमने अपना फर्ज निभाया। और जो दूसरा गैंग है जिसे हम टुकड़े टुकड़े गैंग कहते हैं, जो हमेशा कहता है कि संविधान खतरे में है, उन्हें एक बहुत बड़ा झटका लगा। लेकिन आज आप सबसे हम ये अपील करना चाहते हैं कि सत्तर साल से जो व्यवस्था चल रही है उस व्यवस्था को अब हमें बदलना होगा और जो नफरत फैलाई जा रही थी उस नफरत को जो चैनल रिपोर्ट कर रहे हैं वो चैनल्स को अब लगातार परेशान किया जा रहा है। और अब ये कहा जा रहा है, पहले एफ I R का डर, उसके बाद अदालतों का डर, अब गला काटने का डर और फिर ये डर कि विज्ञापन मिलने बंद हो जाएंगे, चैनल एक दिन बंद हो जाएगा। इसके बारे में आज आप सोचिएगा जरूर। अब आपको मथुरा से आई एक खबर दिखाते हैं जहां मशहूर नंद बाबा मंदिर में दो लोगों द्वारा नमाज पढ़ने का मामला सामने आया है। ये तस्वीरें नंद बाबा मंदिर में नमाज पढ़ते हुए फैजल खान और मोहम्मद चांद की हैं। मंदिर प्रशासन की शिकायत के बाद इस मामले में एफ I R दर्ज हो गई है। अब इस बात की जांच हो रही है कि इन्होंने ऐसा क्यों किया। एक पक्ष का कहना है कि इन युवाओं ने सद्भावना फैलाने के लिए ऐसा किया, जबकि दूसरे पक्ष का कहना है कि हिंदुओं की धार्मिक भावनाएं आहत करने के लिए ऐसा किया गया।
अगर उन्होंने हमसे परमिशन ली होती तो वो हमारे सामने क्यों नहीं की? उन्होंने वहां पीछे से छुप के जाके वो फोटोग्राफी क्यों कर?
क्या आपके सामने नहीं किया गया?
ये हमारे सामने, हमको पता तक नहीं है इसके बारे में। वो सरासर झूठ फैला रहे हैं और वो उनके पीछे एक स्पेशल कोई प्रोपेगेंडा वो जो लेके आए थे वो केवल वो सिद्ध करना चाहते थे। ना ही उन्होंने नमाज अता की है यहाँ पे, वो केवल फोटोग्राफी करके यहाँ ये फैला रहे हैं, केवल वायरल कर रहे हैं।
ये सद्भावना यात्रा थी ये चार दिन की, और सद्भावना यात्रा जो थी वो वहाँ पहुँची। तो अब सद्भावना, हमारी यात्राओं में कोई एक तरह के लोग नहीं होते, मुख्तलिफ धर्मों के मतों के मानने वाले लोग होते हैं। तो जिसका जहाँ पे कोई समय हो जाता है वो अपनी इबादत कर लेता है। इसमें क्या, हम चर्च में ठहरे हुए हैं, वहाँ कोई किसी को नमाज पढ़नी है, किसी को पूजा करनी है, किसी को और कुछ करना है तो वो अपना करता है। ये।
हमारा मानना है मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च सब एक ही हैं और हर जगह पूजा करने का, इबादत करने का जो मकसद है वो यही है कि भगवान से प्रार्थना की जाए और इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन मंशा, दिल साफ होना चाहिए। मंदिर में नमाज पढ़ने के पीछे इनका मकसद क्या था, इसकी तो जांच हो रही है, लेकिन आपको एक बात यहां पर ध्यान देनी होगी और वो ये कि इस घटना के बाद भी किसी ने शहर में आग नहीं लगाई, कोई विरोध प्रदर्शन नहीं हुआ, कोई नारेबाजी नहीं हुई, कहीं कोई दंगा नहीं हुआ, किसी का गला नहीं काट दिया गया, कोई हत्या नहीं हुई। फिर भी कुछ लोग ये आरोप लगाते हैं कि भारत की बहुसंख्यक आबादी असहनशील हो गई है, जबकि हम बार बार ये कहते हैं हमारी नजर में सब एक हैं, सब धर्म बराबर हैं, सबका बराबर रिस्पेक्ट होना चाहिए, सबकी बराबर इज्जत होनी चाहिए, सम्मान होना चाहिए। यही भारत जैसे देश की खूबसूरती है। वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पाकिस्तान और the partition of India नाम की एक पुस्तक लिखी थी, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान जा रहे हिंदुओं को एक संदेश दिया था और उन्होंने इस किताब में लिखा है कि जबरन मुस्लिम बनाए जाने से बचने के लिए वो जैसे भी संभव हो भारत आ जाएं। मुसलमानों पर केवल इसलिए भरोसा ना करें कि उनकी सवर्ण हिंदुओं से नाराजगी है, ये बहुत बड़ी भूल होगी। इसी किताब में उन्होंने लिखा है, मुस्लिम नेता धर्मनिरपेक्ष जीवन के महत्व को समझते नहीं हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनकी लड़ाई हिंदुओं से है और धर्मनिरपेक्ष रवैया अपनाने पर उनका अपना समुदाय इस लड़ाई में कमजोर हो जाएगा। आगे उन्होंने लिखा, दुख की बात यह है कि अमीरों के खिलाफ न्याय की लड़ाई में गरीब मुसलमान गरीब हिंदुओं का साथ नहीं देंगे। पूंजीवाद के खिलाफ लड़ाई में मुस्लिम मजदूर कभी हिंदू मजदूर का साथ नहीं देंगे। भीमराव अंबेडकर हमेशा दलित और मुस्लिम राजनीति के गठजोड़ के खिलाफ थे। डॉक्टर अंबेडकर के भाषणों और लेखों के संकलन को स्टडी करने पर हमें उनकी कही एक और महत्वपूर्ण बात मिली है जो आज आपको सुननी चाहिए। उन्होंने कहा, मैं मुस्लिम भारत और गैर मुस्लिम भारत का विभाजन बेहतर समझता हूं, क्योंकि ये दोनों को सुरक्षा प्रदान करने का सबसे पक्का और सुरक्षित तरीका है। अवश्य ही अन्य विकल्पों में ये अधिक सुरक्षित है। डॉक्टर अंबेडकर का मानना था कि इस देश में मुसलमान हमेशा ही शासक वर्ग रहा है और अगर दलित और मुसलमानों का गठजोड़ होगा तो दलितों का भला नहीं हो सकता, उनका शोषण ही होगा। जिन्होंने डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर दुकानें खोली हुई हैं वो डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर वोट तो जरूर मांगते हैं, उनके नाम के पोस्टर लगाते हैं, उनके नाम पर पार्टियां बना लेते हैं, लेकिन डॉक्टर अंबेडकर के विचार क्या थे, डॉक्टर अंबेडकर ने क्या कहा है इन बड़े बड़े मुद्दों पर, इसे हमारे देश के लोग अब भूल चुके हैं। इसलिए हमने आपको याद दिलाने की कोशिश की है।
सोशल मीडिया और इंटरनेट को आप हाल ही के दिनों में हुई सबसे बड़ी क्रांति कह सकते हैं। ऐसी एक क्रांति कुछ दिन पहले दिल्ली में हुई थी, जब एक यूट्यूबर ने दिल्ली में बाबा का ढाबा नाम से एक ढाबा चलाने वाले एक बुजुर्ग कांता प्रसाद और उनकी पत्नी की बदहाली का एक वीडियो बनाया और उसे
ऊपर वाला आपके साथ है।
इंटरनेट पर डाला, सोशल मीडिया पर डाला और यह वायरल हो गया।
क्या बात है यार, रंगत देखो भाई मटर पनीर की, बड़े बड़े रेस्टोरेंट
इस वीडियो वायरल होने से पहले कांता प्रसाद दिन भर में मुश्किल से सौ रुपया कमा पाते थे, सौ रुपया एक दिन में।
नहीं बेच पाते हैं।
लेकिन वीडियो वायरल होने के बाद पूरे देश से बाबा के ढाबे के लिए मदद आने लगी।
रोइए मत, बिल्कुल मत रोइए, कोई टेंशन नहीं है, ऊपर वाला आपके साथ है। क्या बात है यार, मतलब जरा रंगत देखो भाई मटर पनीर की, बड़े बड़े रेस्टोरेंट ढाबों में भी आपको ऐसा मटर पनीर नहीं मिलेगा। और बेचारे जैसे कि बता रहे हैं कि नहीं बेच पाते हैं। तो हेलो जी, एक बार फिर से स्वागत है आपका स्वाद ऑफिशियल पे। और आज मैं हूँ मालवीय नगर में और मेरे पीछे आप ये देख सकते हैं हनुमान मंदिर है और यहाँ पे है जी कॉर्नर मार्केट और हनुमान मंदिर के बिल्कुल सामने है जी ये बाबा का ढाबा। और यहाँ पे है जी दो बुजुर्ग जो कि काम कर रहे हैं। नमस्कार अंकल, क्या नाम है आपका?
ये वो वीडियो है जो वायरल हो गया था। ये वीडियो सात अक्टूबर को एक यूट्यूबर ने, जिसका नाम है गौरव वासन, उसने शूट किया था और इसे अपने चैनल पर अपलोड कर दिया था। इसके बाद से देश भर से इस बुजुर्ग पति पत्नी के लिए लोग मदद भेजने लगे। बहुत सारे लोग इनके ढाबे पर आकर खाना खाने लगे, बहुत सारे लोगों ने डोनेशन देना शुरू कर दिया। लेकिन अब इस पूरे मामले में एक नया मोड़ आ गया है और ये मोड़ कैसे आया हम आपको समझाएंगे। लेकिन पहले आप ये वीडियो बनाने वाले यूट्यूबर गौरव वासन का एक नया वीडियो देखिए।
तरफ से।
You were with Aastha before. So basically, uh, जब भी आएगा, I'll let you know and I would suggest take it.
बाबा का वीडियो बनाने वाले व्यक्ति ने अपील करते हुए एक बैंक अकाउंट नंबर और एक Paytm number share किया था, जिससे लोग इस बुजुर्ग को आर्थिक मदद कर पाएं। यह अकाउंट नंबर यूट्यूबर गौरव का है और यह पेटीएम नंबर उनके परिवार के एक सदस्य का। वीडियो वायरल होने के चौबीस घंटों के अंदर ही बाबा के नाम पर तकरीबन साढ़े तीन लाख रुपए की मदद आ गई, लेकिन वो मदद गौरव के बैंक अकाउंट में पहुंची। अब इस बुजुर्ग ने यह आरोप लगाया है कि गौरव ने जानबूझकर केवल अपने और अपने परिवार वालों के बैंक डिटेल शेयर किए थे और काफी रकम उन्होंने अपने अकाउंट में जमा कर ली। इस बुजुर्ग का यह भी आरोप है कि इस यूट्यूबर ने उन्हें किसी लेन देन के बारे में कि उनको लेकर कितनी मदद आई है, कितना पैसा आया है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी है।
सात तारीख की वीडियो बनी थी तो आठ तारीख को तो लोग कोई नहीं आया था, मगर नौ तारीख को पूरा भीड़ हो गई थी। नौ तारीख को तकरीबन हमारे को जैसे खाने वाले आए हैं और कोई दे रहा है पाँच सौ, कोई हज़ार, कोई दो हज़ार हैं, ऐसे दुकानदारी है। ऐसे हमारे को पिछहत्तर हज़ार रुपये एक दिन में इकट्ठा हो गया था।
अच्छा, शाम को गौरव जी आए, बोले बाबा ये पैसे घर में रखना ठीक नहीं है। मैं बोला अच्छा जी। बोले कि बैंक में जमा करा दो। तो गौरव जी और हम दोनों आदमी गए घर पर, घर पर पैसे अपना इकट्ठा करके सीधा करके अपना ले गए बैंक। गौरव जी फार्म भरे, गौरव जी अपना फार्म भर के अपना लेके जमा कराएं या ना जमा कराएं, मगर हमें रसीद नहीं दिए। जैसे रसीद मिलती है मोहर लगा करके कि बाबा ये रसीद लो संभाल के रखना है, ये रसीद गौरव हमें नहीं दिए।
बैंक स्टेटमेंट्स हैं मेरे पास, सारे वो प्रूफ है, सारे वो तत्व हैं जो ये प्रूफ कर देंगे कि मेरे पास अगर पच्चीस लाख रुपए आया है, जिसका मुझे एलिगेशन लगाया जा रहा है, जिसके जिसके लिए आप मुझे बोल रहे हैं कि पच्चीस लाख रुपए मेरे अकाउंट में आया है, तो आप करिए ना कार्रवाई, आप दिखाइए ना लोगों को कि भाई मेरे अकाउंट में कहाँ से पच्चीस लाख रुपए आया है। मेरे पास पूरी एंट्रीज है, हर चीज़ का मेरे पास सफाई है और मैं सफाई दे भी रहा हूँ। और सोचिए मैं अपने पर्सनल डिटेल्स सबके साथ शेयर कर रहा हूँ क्योंकि मेरे मन में कोई चोर नहीं है।
तो कई बार हम सोचते हैं कि इंटरनेट क्रांतिकारी चीज़ तो है, सोशल मीडिया पर हम किसी की मदद भी कर सकते हैं, लेकिन कई बार ये मदद करना एक नए विवाद को भी जन्म दे देता है। अभी तो हम ये नहीं कह सकते कि इसमें कौन सच कह रहा है कौन झूठ कह रहा है, लेकिन एक नया मोड़ तो आ ही गया है। हम इस पूरे मामले पर आगे भी नज़र रखेंगे और जो बुज़ुर्ग हैं जो ये ढाबा चला रहे हैं उनसे हम मिलते रहेंगे और उनका पैसा अगर किसी ने ज़रा सा भी इधर उधर किया है तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि उनका पैसा उन तक ज़रूर पहुंचे और आप तक भी पूरी जानकारी हम इसके बारे में पहुंचाएं।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.